Tejashvi Yadav ने उपचुनाव में अपने ताकतों को जबरदस्त तरीकों से आजमाने की तैयारी किए हैं। ये गोपालगंज और मोकामा की दोनों विधानसभा सीटों पर Tejashvi Yadav की जीत हासिल करने की कामयाबियां अब रास रसाती नजर आ रही है। नमस्कार, मेरा नाम दीपक है और आप सभी देखना शुरू कर चुके हैं Itt News. Tejashvi Yadav से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां हम आप तक लेकर आते रहते हैं और आपको बताते रहते हैं कि आज क्या कुछ बड़ी जानकारी है। और आज जो जानकारी बताने जा रहे हैं वह छठ पर्व के बाद में मिलने वाला राजद को एक बड़ा तोहफा है। राजद इस रूप को अब मान चुकी है कि सरकार बनाने वाला जो है वो और कोई नहीं बल्कि Tejashvi Yadav हैं और Tejashvi Yadav मुख्यमंत्री भी बनने जा रहे हैं। अगर आप इस बात से सक्षम हैं और अगर आप इस बात से वाकिफ हैं तो कमेंट बॉक्स में सीएम तेजस्वी लिखिएगा और उसके साथ ही इस वीडियो पर हमें उम्मीद है कि आप सभी 1000 लाइक करने में कोई ज़्यादा वक्त नहीं जाया करेंगे। दोस्तों, Tejashvi Yadav ने गोपालगंज में चुनाव लड़ने की तैयारी की, मोकामा में चुनाव लड़ने की तैयारी की, लेकिन बताया जाता है कि सुभाष सिंह के घर से नीतीश कुमार का संपर्क होने के कारण और यह सीटिंग सीट जो है वो भारतीय जनता पार्टी के होने के कारण Tejashvi Yadav ने यहाँ से अपनी आ, कोई भी जी हाँ चाल जो है वो चलने में कामयाबी हासिल कर रहा है, जबकि जो नीतीश कुमार जो हैं वो यहाँ से कोई चाल जो है चलना नहीं चाहते थे। इधर साधु यादव मुश्किलें Tejashvi Yadav की बढ़ाते नज़र जरूर आ रहे थे, लेकिन यह सीमित समय के लिए ही जो था वो था। आज जो कुछ भी है वो एक बदलाव है और गोपालगंज की जनता इस बदलाव को करने जा रही है। गोपालगंज की जनता ने मान लिया है कि अब सरकार बनाने के लिए ज़्यादा सीटों की आवश्यकता नहीं है, बल्कि दो सीटों पर जीत के बाद में सरकार बनाई जा सकती है। और यह सरकार बनाने के लिए Tejashvi Yadav जो है वो लग चुके हैं। लंबे वक्त से Tejashvi Yadav के बारे में बातचीत की जा रही थी, आज यह सब कुछ सक्षम होता नजर आ रहा है। अब महज छः तारीख के वक्त का इंतजार है। जनता उस वक्त अपना प्यार दुलार किसे दी होगी वो तो ईवीएम में कैद हो, हो जाएगा।